हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं तीन मोटर को चलाने के लिए हम DOL Starter का कनेक्शन कैसे करेंगे। तो आज इस वीडियो में आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। इसका हम power wiring और कंट्रोल वायरिंग करके आप लोग को बताने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, फर्स्ट वाला मोटर इस वाले पुश बटन से कंट्रोल होगा और सेकेंड वाला मोटर इस वाले पुश बटन से कंट्रोल होगा और थर्ड वाला मोटर इस वाले पुश बटन से कंट्रोल होगा। इसको ऑफ करने के लिए हमने यहाँ पे एक एनसी पुश बटन को लगा रखा है, रेड कलर का जो है, इसको हम ऑन ऑफ करने के लिए हम यूज करेंगे। दोस्तों अगर सबसे पहले अगर हम देखें इसका पावर का कनेक्शन के लिए, तो हमारे पास यहाँ पे थ्री फेस का सप्लाई होना चाहिए, प्लस न्यूट्रल भी होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पे थ्री फेस का सप्लाई ले लेते हैं। थ्री फेस का सप्लाई में आर वाई बी और एन होना चाहिए, यहाँ पे चार वायर होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसके बाद जो हमारा बारी आता है, जो यहाँ पे फर्स्ट वाला जो Contactor है, इसमें पावर को कनेक्शन करने के लिए इसमें हम इनकमिंग सप्लाई देंगे। यहाँ से हम एक रेड वायर को उठाएंगे, जो Contactor का एल वन जो टर्मिनल है हम उसमें लाकर कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से हम एक येलो वायर को उठाएंगे और Contactor का जो एल टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें यहाँ से ब्लू वायर को भी लेंगे और यहाँ पे एल थ्री जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों इसमें कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, सेकंड वाला जो Contactor है इसमें भी हम इनकमिंग सप्लाई को देंगे। तो हम यहाँ से एक रेड कलर का वायर उठाएंगे और जो Contactor का एल वन जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। इसमें कनेक्ट करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हमें येलो वायर को भी लाकर यहाँ से एल टू जो टर्मिनल है हमें उसमें कनेक्ट करना है। उसके बाद हम ब्लू वायर को भी लाकर हम एल थ्री टर्मिनल में कनेक्ट करेंगे। दोस्तों के वन और के टू Contactor का जैसे हम कनेक्शन किए हैं वैसे ही के थ्री Contactor का भी हम कनेक्शन करेंगे, इनकमिंग सप्लाई देंगे। तो हम यहाँ से एक रेड वायर को लाकर हम Contactor का एल वन जो टर्मिनल है हमें उसमें कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हम यहाँ से एक येलो वायर को उठाएंगे और Contactor का जो एल टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है और यहाँ से एक ब्लू कलर का वायर को उठाकर एल थ्री टर्मिनल में हमें कनेक्ट करना है। दोस्तों इस तरह से हमने Contactor में इनकमिंग सप्लाई को दे दिया है। उसके बाद हम कनेक्शन करेंगे मोटर के लिए। तो मोटर से हम एक केबल को कनेक्ट करके निकालेंगे। निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो रेड कलर का वायर है हम ओवरलोड रिले का जो टी वन जो टर्मिनल है उसमें ले जाकर हम कनेक्ट कर देंगे। इसका जो येलो कलर का जो वायर है और ओवरलोड का रिले का टी टू टर्मिनल में कनेक्ट करना है और ब्लू कलर का वायर टी थ्री टर्मिनल में कनेक्ट करना है। इसी तरह से हम मोटर टू का भी कनेक्शन करेंगे। मोटर टू का भी कनेक्शन करने के लिए हमें एक केबल कनेक्ट करके निकालेंगे मोटर से और इसका जो रेड कलर का जो वायर है ओवरलोड रिले का टी वन जो टर्मिनल है उसमें ले जाके कनेक्ट करना है और येलो कलर का वायर टी टू टर्मिनल में कनेक्ट करना है और ब्लू कलर का जो वायर है वो टी थ्री टर्मिनल में कनेक्ट करना है। इसी तरह से दोस्तों फर्स्ट और सेकंड जैसे हम मोटर के कनेक्शन किए हैं इसी तरह से हम थर्ड वाला मोटर का भी कनेक्शन करेंगे, ठीक है ना। इसमें से भी हम एक केबल को कनेक्ट करके निकालेंगे और रेड कलर का वायर ले जाकर हमें टी वन जो टर्मिनल है ओवरलोड रिले का उसमें ले जाकर हमें कनेक्ट करना है और येलो कलर का वायर टी टू टर्मिनल में कनेक्ट करना है और ब्लू कलर का वायर टी थ्री टर्मिनल में कनेक्ट करना है।
इस तरह से दोस्तों हमने इसका power wiring कर दिया है। अब यहाँ पे आता है control wiring करने का अगर बात करें तो यहाँ पे हमारे पास L1 और L2, L3 यानी कि हमारे पास थ्री फेस का सप्लाई है। तो हम यहाँ पे कहीं से भी एक वायर को ले सकते हैं, ठीक है ना। आर वाई बी हम कहीं से भी एक वायर को ले सकते हैं। तो यहाँ से हम रेड वायर को लेकर हम इस MCB का इनकमिंग जो टर्मिनल है इसमें हमें कनेक्ट कर देना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसी MCB से एक आउटपुट वायर को निकालेंगे और NC push button का जो इनकमिंग जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों अब हमें क्या करना है, इसी NC push button से एक वायर को निकालेंगे जो कि आउटपुट वायर होगा और लाकर इस पुश बटन का जो इनकमिंग टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। दोस्तों अब हमें क्या करना है, इसी NO push button से एक वायर को निकालेंगे और यहाँ पर हम लाएंगे जो ओवरलोड रिले का जो पंचानवे नंबर जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट करना है कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसी ओवरलोड रिले का जो छियानवे नंबर जो टर्मिनल है हमें एक वायर को उठाना है और ले जाकर सीधा इस Contactor का जो A1 जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों इसमें कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसी A1 terminal से एक वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर इसका NO जो टर्मिनल है यानी कि तेरह नंबर टर्मिनल है उसमें ले जाकर हमें कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों तेरह नंबर टर्मिनल में हमें कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, इसी NC push button का जो आउटपुट जो टर्मिनल है इससे एक वायर को निकालेंगे, यहाँ से एक वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर हम यहाँ पे जो चौदह नंबर जो टर्मिनल है इस Contactor का यानी कि NO टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे कनेक्ट कर देना है जैसे कि आप देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, उसके बाद हमें यहाँ पे सेकेंड वाला जो Contactor है अब हमें यहाँ पे कनेक्शन करना है। तो सेकेंड वाला Contactor का कनेक्शन करने के लिए दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं जो फर्स्ट वाला जो यहाँ पे पुश बटन लगा हुआ है इसका जो इनकमिंग जो टर्मिनल है यहाँ से हम एक वायर को निकालेंगे और सीधा हम लाएंगे यहाँ पे जो ओवरलोड रिले है, जो सेकेंड वाला ओवरलोड रिले है उसका जो पंचानवे नंबर टर्मिनल है दोस्तों यहाँ पे हमें लाकर कनेक्ट करना है जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आपको लाकर कनेक्ट कर देना है बिल्कुल इजीली, ठीक है ना। उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो छियानवे नंबर टर्मिनल है यहाँ पे जो ओवरलोड रिले का यहाँ से हम एक वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर इस वाले पुश बटन में हमें लाकर कनेक्ट कर देना है यानी कि इन कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है हमें दोस्तों, इसी पुश बटन से यानी कि दूसरे साइड से हम एक वायर को निकालेंगे और Contactor का जो A1 जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट करना है कुछ इस तरह से, ठीक है ना। इसमें कनेक्ट करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसी A1 terminal से हम एक वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर जो तेरह नंबर इसमें टर्मिनल है NO का टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जो K3 जो Contactor है हम इसका जो चौदह नंबर जो टर्मिनल है हमें इससे एक वायर को निकालना है और सीधा ले जाकर जो सेकंड वाला Contactor है इसका चौदह नंबर टर्मिनल में यानी कि NO टर्मिनल हमें कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों उसके बाद हम कनेक्शन करेंगे जो फर्स्ट वाला जो यानी कि के वन जो कंटेक्टर है, अब हम इसका कनेक्शन करेंगे। तो इसका कनेक्शन करने के लिए दोस्तों हमें क्या करना होता है, हम यहाँ से जो सेकंड वाला जो ओवरलोड रिले है इसका पंचानवे नंबर जो टर्मिनल है हम उससे एक वायर लेंगे। वहाँ से एक वायर लेने के बाद हमें फर्स्ट वाला ओवरलोड रिले का पंचानवे नंबर टर्मिनल में हम यहाँ पे लाकर कनेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। यहाँ पे कनेक्ट करने के बाद हम दोस्तों क्या करेंगे, इसके जो छियानवे नंबर जो टर्मिनल होते हैं यहाँ से हम एक वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर इस वाले पुश बटन में हमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसी पुश बटन से एक वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर जो कंटेक्टर का ए वन जो टर्मिनल है हमें वहां पे ले जाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसी ए वन टर्मिनल से एक वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर जो कंटेक्टर का जो तेरह नंबर जो टर्मिनल है यानी कि एनओ टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमारा जो बारी आता है यहाँ पे चौदह नंबर टर्मिनल में एक वायर को कनेक्ट करने के लिए। तो हम चौदह नंबर टर्मिनल में वायर को कनेक्ट करने के लिए हमें क्या करना है, जो के टू जो कंटेक्टर है इसका जो चौदह नंबर जो टर्मिनल है यहाँ से हम एक वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर यहाँ पे फर्स्ट वाले जो कंटेक्टर का जो चौदह नंबर जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें न्यूट्रल के लिए तो हम न्यूट्रल वायर भी हम यहाँ से एक उठाएंगे और न्यूट्रल वायर को उठाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे जो थर्ड वाला यानी कि के थ्री जो कंटेक्टर है उसका जो ए टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर हमें कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। दोस्तों उसके बाद हमें क्या करना है, इसी टर्मिनल से यानी कि ए टू टर्मिनल से एक वायर को उठाना है और सीधा ले जाकर जो के टू जो कंटेक्टर है उसका ए टू जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर कुछ इस तरह से हमें कनेक्ट करना होगा, ठीक है ना। हमें इस तरह से कनेक्ट कर देना है। दोस्तों अब हमें क्या करना है, इसी कंटेक्टर से हमें एक वायर को यानी कि एक न्यूट्रल को उठाएंगे ए टू जो टर्मिनल से हमें उस दोस्तों उसके बाद क्या करना है, इसी के टू जो कंटेक्ट दोस्तों उसके बाद क्या करना है, इसी कंटेक्टर से यानी दोस्तों उसके बाद क्या करना है, इसी कंटेक्टर से यानी कि ए टू टर्मिनल से एक वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर जो फर्स्ट वाला जो कंटेक्टर है यानी कि उसका ए टू जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाकर न्यूट्रल सप्लाई को दे देना है। दोस्तों कुछ इस तरह से हमारा वीडियो कंप्लीट हो रहा है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसा ही वीडियो देखने के लिए। दोस्तों चलिए हम वीडियो को एंड करते हैं, तो सब्सक्राइब ठोक दीजिए, ठीक है ना।